साथियों, दुनिया में कितने ही देश राम के नाम का बंदन करते हैं, वहां के नागरिक खुद को स्री राम से जुड़ा हुआ मानते हैं, विश्वकी सरवादिक मुस्लिम जनसंग्या, जिस देश में हैं, वो हैं इंडोनेशिया, वहां हमारे देश की तरह काकाविन रामायान, स्वानदीव रामायान, योगेश्वर रामायान, जैसे कई अनूठी रामायान है, राम आज भी वहां पुजनिया है, कमबोडिया में रमकेर रामायन है, लाओ में फ्रालाग फ्रालाब रामायन है, मलेशिया में हिकायत सेरी राम, तो थाइलेंड में रामा केन है, आपको इरान और चीन में भी राम के प्रसंग तथा राम कथाओं का विवरण मिलेगा, शीलंका में रामायन की कथा जान की हरण के नाम सुनाई जाती है, और नेपाल का तो राम से आत्मिय समन माता जान की से जुड़ा है, ऐसे ही दुनिया के और नजाने कितने देश है, कितने छोर है, जहां की आस्था में या अतीत में राम किसने किसी रूप में रचे बसे हैं, आज भी बारत के बाहर दर्जनों ऐसे देश हैं, जहां वहां की भाषा में राम कथा आज भी प्रचलीज है, मुझे भी स्वास हैं कि आज इन देशों में भी करोडों लोगों को राम मंदिर के निर्बान का काम सुरू होने से बहुत सुखद अनुभती हो रही होगी, आखिर कर राम सब के हैं, राम सब में हैं, साथियों मुझे भी स्वास है कि स्री राम के नाम की तरह ही आयोध्या में बनने वाला बद्व राम मंदिर भारतिय संस्कृति की समरुद्ध विरासत का द्यो तक होगा, मुझे विश्वास है कि हाँ निर्मित होने वाला राम मंदिर अनंत काल तक पूरी मानवता को प्रिणा देदगा, इसलिए हमें ये भी सुनिश्चित करना है कि भगवान स्री राम का संदेश, राम मंदिर का संदेश, हमारी हजारों सालों की परंपरा का संदेश कैसे पूरे विश्व तक निरंतर पहुचे, कैसे हमारे ज्ञान, हमारी जीवन दुरुष्टी से विश्व परिचीत हो, ये हमारी वर्तमान और हमारी भावी पीडियों की विशेश जिम्मेदारी है, इसी को समचते हुए आदेश में बगवान राम के चरां जहां जहां पड़े, वहां राम सरकीट का निर्मान किया जा रहा है, आयोध्या तो भगवान राम की अपनी नगरी है, आयोध्या की महिमा तो खुद प्रबूस्री राम ने कही है, जन्व भूमी ममा पुरी सुहावनी, यहां राम कह रहे हैं, मेरी जन्व भूमी अयोध्या अलोग कि शोभा की नगरी है, मुझे खुशी की आज प्रबूराम की जन्व भूमी की भव्यता दिवता बढ़ाने के लिए कई एतियासिक काम हो रहे हैं,